Hello everyone, this is Ravi Jha. आप सबका स्वागत है आपके खुद के चैनल टारगेट फॉर IQ में। आज जिस सीरीज़ के रिगार्डिंग मेरी आपके साथ मुलाकात हो रही है, बेसिकली वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे Uttarakhand Police Act के सभी प्रोविज़न को एक एक करके, ठीक है। तो आप ये समझिए कि पूरा का पूरा जो Uttarakhand Police Act है, जिसके अंदर 11 चैप्टर और 88 सेक्शंस देखने का मौका आपको मिलेगा, उन एक एक सेक्शंस और एक एक प्रोविज़न को हम जानेंगे, समझेंगे और उसके बारे में भी चर्चा करेंगे जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप Uttarakhand Police Act के पर्टिकुलर बेयर एक्ट को अगर कोरिलेट कर कर देखें तो आपको पता चलेगा कि इस एक्ट का जो पूरा का पूरा नाम है वो नाम है the Uttarakhand Police Act 2007। और अगर हम इस एक्ट के सीरियल नंबर की बात करें तो सन 2008 का इसका सीरियल नंबर 1 है, यानी कि ये एक्ट नंबर 01 है ऑफ सन 2008 का। इसके बाद अब अगर हम Uttarakhand Police Act को पढ़ रहे हैं तो हमारी जिम्मेदारी ये भी बनती है कि आपके साथ उन सभी बिंदुओं के ऊपर चर्चा की जाए जहां-जहां से प्रश्न के पूछे जाने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपके सामने चार लाइनों के अंदर Uttarakhand Police Act के ऑब्जेक्ट का जिक्र किया गया है, जहां पर यह बताने की कोशिश की गई है कि आखिर Uttarakhand Police Act को बनाने के पीछे <clears throat> उद्देश्य क्या था और अपने उस टारगेट को हम अचीव क्या करेंगे और वो कौन-कौन सी मैकेनिज्म है जिसका जिक्र Uttarakhand Police Act के अंदर किया गया है। तो अगर हम इसके प्रियम्बल या ऑब्जेक्ट को देखें तो ये सबसे पहले बात करता है कि एक पुलिस ऑफिसर के रिगार्डिंग उनके क्या रूल्स होते हैं, उनके क्या रेगुलेशंस होते हैं, उनका क्या मैनेजमेंट होता है, उनके क्या दायित्व होते हैं, उनकी क्या ड्यूटीज़ होती हैं, उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, और इतना ही नहीं उनको कौन-कौन से फंक्शंस करने हैं, उनकी अकाउंटेबिलिटी क्या होती है, अगर उनको किसी एजेंसी को रिस्पॉन्स करना है तो उस रिस्पॉन्स करने का वे और तरीका क्या होगा, और पूरा का पूरा ये जो enforcement of rules and regulations है एक राज्य के संदर्भ में, यहाँ से सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं। तो मैं चाहूँगा कि इसके अंदर जिन 16 पॉइंट का जिक्र आपके सामने किया गया है ऑब्जेक्ट के रूप में, उन 16 पॉइंट्स को ज़रूर एक बार सरसरी निगाहों से देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा हैं। वो ऐसा कर सकते हैं, वो पूछ सकते हैं कि आप बताइए इस एक्ट का ऑब्जेक्ट क्या है। तो ये जो ऊपर की चार लाइनें हैं जो टू प्रोवाइड से लेकर दिस तक जा रही हैं, इसके अंदर आपको 16 बिंदु मिलेंगे। ये 16 बिंदु नहीं बल्कि ये 16 ऑब्जेक्ट हैं इस एक्ट को बनाने के पीछे। अब यहाँ पर अगर हम इसके सेक्शन 1 की बात करें तो सामान्य रूप से देखिए एक कंफ्यूजन है और उस कंफ्यूजन के ऊपर मैं चाहूँगा विशेष रूप से चर्चा करना।
अब अगर आप Uttarakhand Police Act के इतिहास को देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि ये एक्ट आपका उत्तराखंड लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा सन 2008 में 2 जनवरी को पास किया जा चुका था और उसी 2 जनवरी सन 2008 को इसको तत्कालीन गवर्नर साहब से मंजूरी भी मिल गई। दूसरी बात ये कि इस एक्ट को नोटिफाई किया गया है 4 जनवरी सन 2008 को। लेकिन अब सबसे बड़ा जो पार्ट है वो है कंफ्यूजन को लेके, तो जो सोर्सेस टारगेट फॉर IQ के पास हैं, जो ऑलरेडी हमने अपने टेलीग्राम के ऑफिशियल ग्रुप पे शेयर किया गया है, वहाँ पर एक सोर्स से हमें जो पता चल रहा है वो ये बात है कि ये जो 4 जनवरी सन 2008 है, ये डेट है इसके नोटिफिकेशन की। लेकिन अगर हम इस एक्ट के इन्फोर्समेंट डेट की बात करें तो ये एक्ट आपका इन्फोर्स हुआ है 19 मार्च सन 2008 को। हालांकि आपके पास जो भी सोर्सेस हैं आप उसके साथ इसको टैली कर लीजिएगा। फिलहाल जो सोर्सेस टारगेट फॉर IQ के पास है उसके आधार पर डेट ऑफ नोटिफिकेशन है 4 जनवरी सन 2008। 2 जनवरी सन 2008 को इसको लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा पास किया गया। 2 जनवरी सन 2008 को इसको गवर्नर साहब की मंजूरी मिल गई। इसको नोटिफाई किया गया 4 जनवरी सन 2008 को और <clears throat> जो डेट ऑफ इन्फोर्समेंट है उसका जिक्र हमारे सोर्स के हिसाब से है 19 मार्च सन 2008। और अगर आप चाहें तो टारगेट फॉर IQ का जो ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है वहां पर यह जानकारी आपको देखने को मिल सकती है। इसके बाद इसका जो सेक्शन 2 है वो एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, जहां से सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। यहां पर सेक्शन 2 के क्लॉज बी को देख लीजिएगा, यहां पर कैटल डिफाइन किया गया है और कैटल में कुछ जानवरों का नाम आपके सामने है, जैसा कि cows, buffaloes, elephant, camel, horses, mules, sheep, goats and swine. यानी कि Uttarakhand Police Act 2007 के अंदर कैटल वर्ल्ड के अंदर जिन जानवरों का जिक्र किया गया है उसका जिक्र यहाँ पर आपके सामने है। इसके अलावा सेक्शन 2H और 2I को बहुत ही ध्यान से देख लीजिएगा कि इंसर्जेंसी को कहाँ पर डिफाइन किया गया है और इंटरनल सिक्योरिटी को कहाँ पर डिफाइन किया गया है। You know that very well, insurgency का मतलब होता है कि जब कभी हालात एक राज्य के अंदर ऐसे पैदा हो जाएं कि जब राज्य को खुद लगे कि यहाँ पर जो एक लोगों का समूह है वो एक वॉर वेग करना चाहते हैं against the government of the state, या उनके मन में कुछ ना कुछ ऐसा चल रहा है जिसकी वजह से एक राज्य के लॉ एंड ऑर्डर की जो स्थिति है उसके अंदर बदलाव हो सकते हैं, तो ये सभी चीज़ें इंसर्जेंसी के अंदर काउंट होती हैं। इसके अलावा एक राज्य की अखंडता और उसकी एकता को बनाए रखने के लिए इंटरनल सिक्योरिटी का भी जिक्र यहाँ पर किया गया है, जिसको कि टू आई में डिफाइन किया गया है। इसको भी आप लोग गौर से देख लीजिएगा।
इसके अलावा अगर मैं बात करूँ ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की, तो इसका मतलब है कि एक ऐसा अपराध जो लोगों के समूह के द्वारा या प्रॉपर एक कॉमन इंटेंशन के तहत किया गया है, जिसका जिक्र टू एल में आपको देखने को मिलेगा। अगर आप टू पी की बात करें तो यहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स कौन होते हैं, इसके अंदर उन लोगों को भी शामिल किया गया है जो यूपीएससी के ज़रिए इंडियन पुलिस सर्विस का पार्ट हैं, और उन लोगों को भी शामिल किया गया है जो उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा जिनका अपॉइंटमेंट होता है या उत्तराखंड पुलिस सर्विस के अंदर जो अपनी सेवाओं को देते हैं। इसके अलावा टू क्यू में पुलिस पर्सनल्स कौन होते हैं, उनको अपॉइंट किसके द्वारा किया जाता है। हालांकि इसके अंदर अमेंडमेंट भी हुआ है, उस अमेंडमेंट के ईयर को आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि इसके अंदर पुलिस पर्सनल का मतलब उन पुलिस ऑफिसर से है जिनकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी या तो राज्य सरकार है या तो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है, और या वो ऑफिसर्स हैं जो डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के सबॉर्डिनेट हैं। इसके अलावा टू जेड में सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का जिक्र किया गया है। इसको याद कर लीजिएगा कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का जिक्र the Uttarakhand police act सन 2007 के किस सेक्शन और किस क्लॉज के तहत किया गया है। ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, जो खास तौर से बात करता है एक डिस्ट्रिक्ट के इंचार्ज के संदर्भ में, ठीक है। इसके अलावा टू जेड बी में विक्टिम वर्ड को डिफाइन किया गया है कि विक्टिम कौन होता है, उसके क्या राइट्स हैं, उसके क्या ड्यूटीज़ हैं, और विक्टिम का तात्पर्य किससे है, क्या उसके अगेंस्ट सिर्फ फिजिकल इंजरी का होना ज़रूरी है या मेंटल इंजरी भी हो सकती है, क्या लॉस सिर्फ इकोनॉमिक हो सकता है या इमोशनल लॉस भी हो सकता है। इन सब चीज़ों के बारे में भी आपसे चर्चा की जा सकती है। इसके अलावा अब आइए चैप्टर नंबर दो में जो बात करता है constitution of the police force for the state. तो जाहिर सी बात है <clears throat> यहाँ पर ये एक लोकल एक्ट है, तो आपको जानकारी होनी चाहिए कि हर राज्य के लिए एक पुलिस फोर्स का गठन होता है और एक राज्य के लिए पुलिस फोर्स के गठन का जिक्र राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर जो स्टेट गवर्नमेंट होती है वो एक सामान्य स्पेशल ऑर्डर के तहत प्रिस्क्राइब करती है कि पुलिस फोर्स का गठन किया जाएगा, उसके अंदर कितने मेंबर्स होंगे, उनकी क्या रैंक होगी, इन सभी का डिसीजन राज्य सरकार के द्वारा किया जाता है। इवन दो सेक्शन थ्री का सब क्लॉज थ्री ये कहता है कि कहीं ना कहीं अगर हम ये कहें कि एक राज्य के अंदर के जो भी पुलिस फोर्सेस हैं उनका ओवरऑल कंट्रोल एक डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस यानी कि पुलिस महानिदेशक के हाथों में होता है, तो शायद ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। सेक्शन फोर के अंदर पुलिस रेंज का जिक्र किया गया है, जहां पर साफ तौर पर यह कहा गया है कि देखिए अगर एक राज्य सरकार को लगता है कि उनका राज्य काफ़ी बड़ा है, एक डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के लिए थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है overall control in context to the law and the order situation. तो वहाँ पर वो क्या करते हैं, उस राज्य को एक या एक से ज़्यादा हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं और उन हिस्सों को कहा जाता है पुलिस रेंज। और हर पुलिस रेंज या हर हिस्से का जो चीफ ऑफिसर होता है उसकी rank deputy inspector general of police से कम की नहीं होनी चाहिए। तो मान लीजिए कि अगर उत्तराखंड राज्य को पुलिस प्रशासन के नज़रिए से अगर दो या तीन हिस्सों में डिवाइड किया जाता है तो हर हिस्से का जो चीफ पुलिस ऑफिसर होगा उसकी रैंक होगी minimum deputy inspector general of police. और ये तीनों के तीनों डीआईजीपी अपनी प्रॉपर रिपोर्ट डीजीपी को सबमिट करेंगे और फिर वहाँ से वो रिपोर्ट राज्य सरकार के पास भेजी जाती है। इसके अलावा सेक्शन फाइव बात करता है पुलिस डिस्ट्रिक्ट के बारे में, यानी कि राज्य को जिलों में डिवाइड किया जाता है और एक जिले का जो ओवरऑल कंट्रोल होता है, इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो वो डीएम के हाथ में होता है। लेकिन अगर मैं लॉ एंड ऑर्डर की बात करूँ तो वो कंट्रोल या वो पावर जो होती है वो एसपी के हाथों में होती है। ये बात अलग है कि एसपी उन सभी पावर्स का यूज़ उस जिले के जिलाधिकारी यानी कि डीएम के सहयोग से और उनके समन्वय से करने की कोशिश करता है। इसके अलावा सेक्शन सिक्स बात करता है डिस्ट्रिक्ट लेवल स्पेशल सेल्स की, जहाँ पर सपोज करिए अगर एक जिले के अंदर एक खास तौर के क्राइम पनप रहे हैं या उनके अंदर बढ़ोतरी हो रही है तो वहाँ पर जो राज्य सरकार है अगर वो चाहे तो वो एक स्पेशल सेल का भी गठन कर सकते हैं, जिसका मेन ऑब्जेक्ट होगा उस खास तरह के क्राइम को इन्वेस्टिगेट करना और अपनी प्रॉपर रिपोर्ट को सबमिट करना। इसके अलावा सेक्शन सेवन एक सामान्य बात करता है कि राज्य सरकार ही वो है संस्था जो निर्माण करेगी पुलिस स्टेशंस का। अब उस पुलिस स्टेशन के अंदर उसको चौकी का निर्माण करना है या नहीं करना है, that's whole concept shall be decided by the hand of the राज्य सरकार। हालाँकि राज्य सरकार ने यहाँ पर इस बात का भी जिक्र किया गया है कि अगर वो किसी एरिया को सर्किल में करते हैं तो हर सर्किल के अंदर मिनिमम दो पुलिस स्टेशन तो ज़रूर होंगे। तो कुल मिला के आप ये समझिए कि अगर एक सर्किल का निर्माण किया गया है तो उस सर्किल के अंदर कम से कम दो पुलिस स्टेशन आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे और उन दो पुलिस स्टेशन के अंदर कितनी चौकीज होंगी या चौकी नहीं होंगी, ये फैसला भी राज्य सरकार को ही लेना है। इसके अलावा अगर हम एक पुलिस स्टेशन के ऑफिसर इंचार्ज की बात करें तो सामान्य रूप से आप उनको एसएचओ बोलते हैं, यानी कि station sub station house officer. लेकिन अगर यहाँ पर हम एक पुलिस स्टेशन के इंचार्ज की बात करें एक सामान्य चर्चा के तहत, तो यहाँ पर मैं कह सकता हूँ कि ऑफिसर इंचार्ज जो बनेगा उसकी रैंक कम से कम सब इंस्पेक्टर से कम की तो किसी भी कीमत पर नहीं होनी चाहिए कि मिनिमम एक एसआई रैंक का पुलिस ऑफिसर ही किसी भी थाने का हेड बन सकता है। यानी कि अगर उसकी रैंक एसआई से कम है तो माफ़ कीजिएगा, वो ऑफिसर इंचार्ज तो किसी भी थाने का नहीं बन पाएगा, चाहे वो पुलिस स्टेशन छोटा हो या चाहे बड़ा हो।
इसके अलावा सेक्शन 8 और 9 के सिर्फ आपको हेडिंग पता होनी चाहिए कि रेवेन्यू पुलिस एरिया कहाँ पर डिफाइन किया गया है और रेलवे पुलिस का जिक्र कहाँ पर किया गया है। तो रेवेन्यू पुलिस एरिया आपका सेक्शन 8 में बताया गया है और जो रेलवे पुलिस है ये सेक्शन 9 में इस बात का जिक्र किया गया है। इसके अलावा सेक्शन 10 में बात करता है स्टेट इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट में, और सेक्शन आपका जो 11 है ये बात करता है स्टेट क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। यहाँ पर बिल्कुल भी आप कंफ्यूज मत होइएगा। स्टेट इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट जो है इसका बेसिक काम होता है कि एक राज्य के अंदर जितने भी अपराध हो रहे हैं उन अपराधों में क्या स्ट्रेटजी फॉलो की जा रही है, क्या टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है, उससे रिलेटेड जो भी डिटेल्स होती हैं उन सभी का वो कलेक्शन करते हैं, उनका एनालिसिस करते हैं और उसके ऊपर पूरी की पूरी एक इंटेलिजेंस की टीम होती है। लेकिन अगर हम एक स्टेट क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट की बात करें तो जैसा आपने देखा होगा <clears throat> सीआईडी का होता है, उसी प्रकार से आप इसको एसआईडी भी कह सकते हैं, यानी कि स्टेट क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट, जो एक राज्य के अंदर अगर कोई खास तरह का अपराध कमिट हो रहा है तो उस अपराधों के रिगार्डिंग ये इन्वेस्टिगेशन को एग्जीक्यूट करते हैं। वो आदेश इनको राज्य सरकार के द्वारा भी दिया जा सकता है या ये आदेश इनको डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के द्वारा भी दिया जा सकता है। इसके अलावा सेक्शन 12 में स्पेशलाइज्ड पुलिस यूनिट का जिक्र किया गया है, जहां पर राज्य सरकार चाहे तो वो एक स्पेशल पुलिस फोर्स नामक संस्था का गठन कर सकती है, <clears throat> जहां पर उसके अंदर कितने लोग शामिल किए जाएंगे, उनका क्या रोल होगा, उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होगी, उनका स्ट्रक्चरल आउटकम क्या होगा, उनका हायरार्की लेवल क्या होगा, उनके फंक्शंस क्या होंगे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होंगी, उनकी पावर्स क्या होंगी, उनको कौन-कौन से प्रिविलेज दिए जाएंगे और वो कौन सा ऐसा वक्त आएगा जिस वक्त हम इस पूरे के पूरे स्पेशलाइज्ड पुलिस यूनिट को हम डिसमेंटल कर लेंगे या हम इसको रिक्रिएट भी कर सकते हैं। इन सभी बातों का जिक्र सेक्शन 12 में किया गया है। इसके अलावा सेक्शन 13 जो है वो बात करता है district armed reserve and the state armed police battalions की, यानी कि जो पुलिस होती है उसको हम सिविल फोर्स का दर्जा देते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एक राज्य के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए जब कभी राज्य सरकार को लगता है कि अब सिविल फोर्स यहाँ पर अपने दम पर या एक बेहतरीन तरीके से प्रोसेस को एग्जीक्यूट नहीं कर पा रही है, उसके लिए हमें अलग फोर्सेस की ज़रूरत है, तो इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार एडवांस में ही एक डिस्ट्रिक्ट आर्म्ड या स्टेट आर्म्ड पुलिस बल का गठन कर लेती है, जिनकी सेवा खास तौर पे उस परिस्थितियों में ली जाती है जब हमें लगता है कि सिविल फोर्स की मदद करने के लिए लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के दृष्टिकोण से उनकी मदद को लेना ज़रूरी है, या अगर कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है, या अगर मान लीजिए आपको कैदी को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाना है, तो उस सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम इस फोर्स का गठन करते हैं और इसके लिए इनको स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती है, स्पेशल हथियार दिए जाते हैं और इनको कुछ प्रिविलेजेस भी दी जाती हैं। इसके अलावा सेक्शन 14 जो है ये बात करता है स्पेशल पुलिस ऑफिसर की। तो जाहिर सी बात है स्पेशल पुलिस ऑफिसर होगा तो वो स्पेशल काम करेगा, लेकिन स्पेशल पुलिस ऑफिसर को अपॉइंट करने की जो जिम्मेदारी होती है वो जिम्मेदारी होती है एसपी की, जिसको कि हम कहते हैं सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, यानी कि पुलिस अधीक्षक। ये बात अलग है कि जब कभी भी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस एक स्पेशल पुलिस ऑफिसर्स को अपॉइंट करता है तो वहाँ पर वो उस ज़िले के डीएम से कंसल्ट ज़रूर करेगा, यानी कि ये भी एक मैंडेट प्रोविज़न है। ठीक है, इसके अलावा सेक्शन 15 जो है ये बात करता है पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन की। अब राज्य सरकार ने पुलिस फोर्स का गठन कर दिया, राज्य सरकार ने ये भी डिसाइड कर लिया कि कितने मेंबर्स आपके पुलिस फोर्स के अंदर होंगे, उनका क्या रैंक होगा, उनके क्या रोल होंगे, उनकी क्या ड्यूटीज़ होंगी, उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी, उनकी क्या अकाउंटेबिलिटीज़ होंगी। लेकिन सवाल ये है कि इन सब चीज़ों के लिए उनको ट्रेनिंग कहाँ से मिलेगी। तो जाहिर सी बात है उन सभी के लिए एक ट्रेनिंग कम एजुकेशन पॉलिसी भी राज्य सरकार डीजीपी से कंसल्ट करके क्रिएट करती है, जहाँ पर प्रॉपर उनका एक ट्रेनिंग सेंटर होता है, जहाँ पर प्रोफेशनल और एजुकेशनल क्वालिफाइड ऑफिसर्स को बुलाया जाता है जो ऑलरेडी उस फील्ड में या तो अपनी सेवाएँ दे चुके हैं या उन्हें बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है। तो जाहिर सी बात है वो वहाँ पर अपने अनुभव को शेयर करते हैं, उन पुलिस पर्सनल को प्रॉपर ट्रेनिंग देते हैं। तो यहाँ पर राज्य सरकार जो है एक स्पेशल या एक सामान्य ऑर्डर के तहत एक पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूट का गठन भी कर सकती है। बाकायदा वहाँ पे स्कूल्स होते हैं, ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं, प्रॉपर वो एक एकेडमी होती है जहाँ पर जब एक व्यक्ति एग्ज़ाम क्वालिफाई कर जाता है तो उसके बाद उसको ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में भेज दिया जाता है, जहाँ पर उनकी लगभग 12 से लेकर 24 महीने तक की उनकी एक ओवरऑल ट्रेनिंग होती है, जहाँ पर उनको पूरा का पूरा ट्रेंड किया जाता है कि एक पुलिस ऑफिसर बनने के लिए वो कौन-कौन सी बेसिक रिक्वायरमेंट है जो उनके अंदर होनी चाहिए, और इसी सब की ट्रेनिंग उनको 24 महीने या 18 महीने का जो भी उनका ट्रेनिंग का शेड्यूल होता है उसके तहत उनको दी जाती है। हालाँकि यहाँ पर पूरा का पूरा जो भी सुपरविज़न होता है या जो एडमिनिस्ट्रेशन होता है वो राज्य सरकार का होता है, यानी कि राज्य सरकार ने इसके लिए प्रॉपर एक गठन कर दिया है या एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी को सेटअप कर दिया है जो इनके ट्रेनिंग से रिलेटेड, इनके एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शन से रिलेटेड सारे कामों को सुपरवाइज करता है और समय-समय पर अपनी रिपोर्ट भी राज्य सरकार को पेश करता है। तो देखिए, ये चर्चा मैंने की है Uttarakhand Police Act सन 2007 के सेक्शन 1 से लेके 15 तक। हालांकि मैंने कोशिश की कि एक वीडियो के अंदर सारे प्रोविज़न को शामिल किया जा सके, लेकिन चूंकि ऐसा हो नहीं पाया तो मैंने सोचा कि हम इसको पार्ट वाइज करते हैं और पार्ट पार्ट में कम से कम आपको 5 से 6 वीडियो Uttarakhand Police Act के देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर पूरे के पूरे सेक्शंस को, उनके सब क्लॉज को आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। लेकिन मैं फिर भी कहूँगा कि एक बार बेयर एक्ट से आप इसको डिटेल में पढ़ लीजिएगा, जो भी चीज़ें मैंने डिस्कस की है उसके पीछे वजह क्या है कि देखिए, Uttarakhand Police Act का जो वेटेज है वो 15 नंबर का है और इसके जो दो एग्ज़ाम के पैटर्न मैंने ऑब्जर्व किए हैं वहाँ पर बहुत ही ऐसे कम केसेस हुए कि इन्होंने पिछले साल के क्वेश्चन को रिपीट किया हो। हालांकि दो चार सवाल ऐसे हैं जिनको रिपीट किया गया है, तो मैं चाहूँगा कि कोई बहुत बड़ा एक्ट नहीं है, मात्र इसके अंदर आपको 88 सेक्शंस देखने को मिलेंगे। तो 88 सेक्शंस के बारे में आप एक ओवरऑल जानकारी ले लीजिए। जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस होंगे ऑलरेडी वो आपके साथ मैं डिस्कस कर रहा हूँ। इसके अलावा जिन 11 चैप्टर का जिक्र मैं आपके सामने कर चुका हूँ, उस 11 चैप्टर में किन-किन बातों का जिक्र किया गया है, यानी कि चैप्टर के नाम आपको पता होने चाहिए। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इस एक्ट का पूरा नाम क्या है, इसका सीरियल नंबर क्या है, अभी हाल ही में किस ईयर में इसके अंदर अमेंडमेंट हुए थे, इसके ऑब्जेक्ट में किन 16 बिंदुओं के ऊपर जिक्र किया गया है, इसके अंदर ओवरऑल टोटल कितने सेक्शंस हैं, कितने चैप्टर्स हैं, इसको गवर्नर साहब से मंजूरी कब मिली, इसको उत्तराखंड लेजिस्लेटिव असेंबली से मंजूरी कब मिली, इसके अलावा इसको नोटिफाई कब किया गया और इसको इन्फोर्स कब किया गया, और सेक्शन 2 के अंदर जो भी चीज़ें मैंने हाईलाइट की हैं उसको ज़रूर देख लीजिएगा कि वो सेक्शन 2 के किस सब क्लॉज के तहत उनका जिक्र किया गया है। तो it's all about the part 1 of the Uttarakhand Police Act 2007 और साथ ही साथ इसके बाकी के जो सेक्शंस हैं वो भी Y one by one, one by one करके आपको बहुत ही जल्द प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। Thank you so much to all of you for all your support and patience. Thank you so much.